अलो गाईज वेलकम टी रेलकाफेक्स एंड कैसे आप सब लोग है आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है विकॉस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 5 कार अंडर 10 लाग बजट और यह जो सेग्मेंट है ना 10 लाग बजट तक का यह बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट सेग्मेंट में से एक है विकॉस इस सेग्मेंट में कई लोग अपनी फर्स्ट कार डूल रहे होते हैं यह सबसे ज़्यादा टॉप सेलिंग कार होती है तो सबसे ज़्यादा डिमांड इसी सेग्मेंट में होती है और आज की वीडियो में नहीं है यह रांडम है और सारी कार्स बढ़िया है और आप इन में से कोई सी भी कार सेलेक्ट कर सकते हो और आप इस बज़र में कोई कार्ड हो रहा हूँ तो अपसे बात करते हैं है हैजबेक सेग्मेंट की कार की आज के टाइम पे जादा तर लोग SUV की तरफ मुव कर रह हूं segment west and hatchback segment कर अगर बात करूं under 10 black तो उसके बहुत सारे reason है guys अगर मैं बात करूँ सबसे पहले एल्ट्राॉस में मिलने वाले features की इसमें आपको बहुत सारे features देखने को मिलें गे इस budget range में ये car आपको बहुत सारे features offer कर रही है इसके लावा ये और चीज़ोंगी तो और चीज़ें भी अगर आप देखोगे इस कार में इस कार में आपको comfort wise भी बहुत अज़ा comfortable suspension है इस कार के riding quality आपको अच्छी मिलती है stable काफी कार है ये कार इसके लावर ये कार आपको पुरे तरीके से अगर देखा जाए तो ये एक बहुत ही अच्छी हैज़बैक सेग्मेंट में बहुत ही अच्छा product है अगर आप प्लान कर रहो हैजबैक कार लेने का तो definitely आप इस कार की तरफ जा सकते हो बिकास अंडर 10 लाक ये बहुत ही अच्छा आपके लिए option है विकास safety आपको मिल जाती है comfort आपको मिल जाता है drivability अच्छी है stability आपको ये provide करती है तो जो भी एक user की एक requirement है सारे requirement में ये फुल पिलाती है की में हैजबैक सेग्मेंट की एक कार है तो अगर आप under 10 लाक कोई हैजबैक देखने और उस केस में आप definitely इस कार की तरफ जा सकते हो अब जो कार में आपको recommend करने वाला हूँ वह आती है हिंडाई की तरफ से हिंडाई एक्सर की बात करूं तो ये कार एक feature loaded कार है बहुत सारे features आपको इस कार में देखने को मिलते हैं इस कार में आपको petrol option मिलेगा इस कार में आपको CNG option मिलेगा तो जिन लोगों के requirement है कि उन्हें मालेच जबा चाहिए उनके लिए CNG option है इवन उसके petrol option में भी कापी अची मालेचे निकाल के देती है इसके अलावा features अगर देखे जाएं तो बहुत सारे features इस कार में आते है इसके अलावा अगर safety point of view से अगर कोई बात करे तो six airbang इस कार में आते हैं कई लोगा question रहता है इसकी build quality को लेके तो देको वैसे इसका crash test अभी तक हुआ नहीं है but Hyundai की माने तो Hyundai claim कर रहा है कि उन्होंने इस car की structure quality में भी काम किया है and अगर इस car का crash test अभी कराया जाए तो Hyundai claim कर रहा है कि ये car easily four star तक achieve कर सकती है and I hope बहुत जल्दी इस car का आप car को crash test भी देखने को मिलेगा and I hope ये car उसमें अच्छा score achieve करेगी इस अब बात करते हैं अपनी next car की अगर next car की में बात करूं तो ये जो कार है ना ये बहुत ज़्यादा demand में चल रही है and ये car month on basis पे 10,000 unit sale कर दे रही है जहां हम बात कर रहे है टाटा पंच की टाटा पंच इस टाइम पे कापी ज़्यादा demand में है ये car because हर कोई चाहता है एक SUV फील वाली car लेना and अगर आपकी requirement ऐसी है कि आपको SUV फील वाली car चाहिए और आपका budget बहुत limited आप 10,000,000 के budget में कोई ऐसी car डूल रहे हो तो वो car टा पंच में आपको बहुत सारी चीज़ें offer की जाती है ताटा पंच एक ऐसी car है अगर आपकी highway drive जादा है आपको highway में जो stability ये car provide करती है वो इस segment की कोई और प्रकार provide नहीं करती इसके अलावा car की build quality we all know that की 5 star safety rating के साथ ये car आती है structure quality बहुत ज़्यादा strong है इस car की इसके अल mileage भी निकाल के देती है and overall एक बहुत अच्छा package बन के आती है ये car और under 10 lakh के budget में ये car एक बहुत अच्छा product है and अगर आप देख रहे हो कोई एसी car जिसमें आपको ये सब features मिले तो आप definitely इस car की तरफ जा सकते हो मेरी तरफ से fully recommend है ये car and आप definitely इस car को opt कर सकते हो so guys अब बात करते है अपनी next car की है next car दुबारा से Tata की तरफ से आती है और हम बात कर रहे है Tata Nexon की Tata Nexon की बात करूं तो Tata Nexon already Tata का एक बहुत ही super hit product है काफी लंबे टाइम से Nexon चलती भी आ रही है इंडिन मार्केट में काफी लोग इस car को बसंद करते हैं इस car में आपको बहुत सारी चीजे मिलती है इस car में आपको stability प्रोवाइड की जाती है जो की segment best है इस car में आपको जो build quality दी जाती है व sports and city modes जो कहीं ना कहीं आपकी driving experience को और जदा बढ़ाती है 1.2 liter turbo engine के साथ यह car आती है और 10 lakh यही एक ऐसी SUV car है जो आपको turbo engine offer कर रही है इस range में आपको turbo engine को यह SUV car offer नहीं कर रही है तो यह car इसलिए भी एक बहुत ही अच्छा product बनके सामने आती है इस car को recommend करता हूं और अगर आप 10 lakh के budget में कोई car ढूल रहे हो तो आप इस car के base variant की तरफ जा सकते हो इसका base variant आपको under 10 lakh बढ़ जाता है and मेरे तरफ से बहुत ही जदा recommend है यह car and अगर आप 10 lakh के budget में कोई car देख रहे हो तो definitely आप इस car को consider कर सकते हो तो वैस आप बात करते हैं अपनी next car की है अगर next car की म बात करूं तो next car जो हमारी list में है वो है मारूती की तरफ से मारूती ब्रेजा मारूती ब्रेजा की अगर मैं बात करूं तो मारूती ब्रेजा under 10 lakh एक प्लॉती एक ऐसी कार है जो आपको 1.5 लिटर का engine दे रही है इतना बड़ा engine इस segment की कोई और कार आपको offer नहीं करती इसक सब्सक्राइब कर सकते हो 1.5 लेटर इंजनास में आपको मिलता है कापी ज़्यादा रिपाइन इंजन है इसके अलावे एक आपको पैट्रोल में मिलती है इसमें आपको हाईब्रेट माई हाईब्रेट को option में मिल जाता है यह कार बहुत ही ज़्यादा value for money product बनके आती है इ तो यह कार अगर अगर आप 10 लाक कोई कार ढूंड रहो तो इसके बेस वेरिंट की तरव आप जा सकते हो बेजा एलेकसा को आप अप्ट कर सकते हो और बहुत ही अच्छा option है यह कार आपके लिए and definitely इस कार को मैं recommend करता हूँ तो I hope आपको यह हमारी list पसंद आई होगी and अगर आपको यह विडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह विडियो पसंद आई हो तो please like to this video और अगर आपके चलमें नए हो तो please subscribe to our channel guys मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो में तप तक ले पाई